नमस्कार दोस्तों यूपी इंफ्राजोन में आपका स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम यूपी डिफेंस कोईडोर को देखेंगे दोस्तों इससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें हमने डिफेंस इंडस्ट्री और वर्ल लिबल पे कौन सी कंट्री इसको प्रचा करेंगे 2018-19 के यूनिन बजट में यूपी और तमिलनाडू के अंदर डिफेंस कोईडोर बनाने के प्रस्ताव को अपरबल दिया गया था दोस्तों यूपी डिफेंस कोईडोर के अंतरगत छे नोट्स चुने गये हैं जिसमें अलीगड आगरा जहांसी चित्रकू दोस्तों नोडल अजनसी एक designated authority होती है by government और जो नोडल अजनसी होती है ये कई सारे काम करती है इसमें land acquisition, project implementation, project management और monitoring इसके अलावा promotion of work ये सारा काम करती है और यूपी डा दोस्तों उत्तरप्रदेश के अंदर expressway development के लिए एक नोडल अजनसी है नकिवल expressway development बलकि यूपी के इर्जगर्द जो industrial development होता है उसकी भी नोडल अजनसी यूपीडा है यूपीडा यूपी सीडा की तरह एक centralized authority है यूपी गवर्मेंट की जो हर जगा industrial development करेगी लेकिन इसके एक limitation है यूपीडा को specifically expressway के इर्जगर्द industrial development के लिए बनाय गया है दोस्तों यूपीडा को 2007 में form किया गया था by उत्तरप्रदेश government to facilitate the planning, construction and development of expressway as well as industrial corridor along the expressway इसका गोल है यूपी में infrastructure development करना और industrial activities को प्रमोट करना यूपीडा को यूपी इंदस्ट्रेवलेप्मेंट एक 1976 के तहत form किया गया था यूपीडा की एक बहुत ही अच्छी खासित यह है कि land acquisition process में बहुत तेज है और यही कारण है कि उत्तरप्रदेश में बहुत ही तेजी से भूमी अध्यांड के साथ साथ expressway development हो पाता है और आज की समय में firm को land allocate हो पाता है उत्तरप्रदेश सरकार की defense और aerospace के लिए एक dedicated policy 2018 में लाई गए थी और 2022 के अंदर इसमें amendment किया गया इससे पहले भी दो तीन बार इसमें amendment किये गए है यूपी defense and aerospace unit and development policy 2022 इसके तहत high incentive यूपी government provide करती है defense और aerospace से समंदित manufacturing firm को maximum 500 को रुपीज की subsidy यहाँ पर provide की जाएगी maximum 500 को रुपीज की subsidy परवाइट की जाएगी ऐसी firms को इसके अलावा दोस्तो incentive में भी अंतर है बुदेल खंड के अंदर कोई निवेस कर रहा है तो उसको जादा subsidy मिलती है बजाए की non-bundेल खंड region में इसके अलावा एक financial year में maximum 50 को रुपीज का incentive provide किया जाएगा UP defense corridor की detail को देखें तो UP defense corridor की तहत 6 notes है करीब 5,070 hectare के land parcel को acquire करना है दोस्तों अगर हम इस land को acres में देखें करीब 12,527 acres के land parcel को acquire करना है और दोस्तों इसको face always acquire किया जा रहा है याने कि सुरुवात में कुछ firm के लिए land को reserve किया गया फिर acquire किया गया दैन उसके बाद जब वो सारे land parcel complete हो जाएंगे तो demand को देखते हुए land equation और करा जाएगा अगर हम दोस्तों भूमी अधिगेंड की वरतमान सिती को देखें तो जो वरतमान सिती है उसका जो data है उसके according जाजी के अंदर 1000 hectare से ज़्यादा का भूमी अधिगेंड हुआ है जबकि चित्रकूट के अंदर 50 से ज़्यादा hectare का भूमी अधिगेंड हुआ है अलिगड के अंदर 49.2820 hectare का land acquisition हुआ है और कानपुल लखनाव में करीब 1500 से 120 पिछले 6 सालों के अंदर करीब 1540 hectare का land parcel acquire किया गया है इसके लाव दोस्तों UP Industrial Defense Corridor को Financial Assistance Guidance Support Provide किया जा रहा है by banking firms इनकी बात करें तो इसमें SBI, VOB, SIDBI, PNB, Indian Bank और HDFC Bank सामिल है इसके लाव अगर हम knowledge partner की बात करें इसके लाव अगर हम इसके knowledge partners की बात करें तो इसमें IIT BHU, IIT Kanpur, IIT Kanpur Research and Technology Park Foundation, DRDO यह सब सामिल है इसके लावा अगर हम skill partners की बात करें तो इसमें National Small Industries Corporation, DRDO Defense Research and Development Organization, Aerospace and Aviation Sector Skill Council यह सारे partners हैं जो skill development के लिए काम कर रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों 6 में से 5 notes का layout ready है दिसमबर 2020 के अंदर कुल मिला के 44 firm के साथ यहाँ पर M.U. sign किया गया था 23 firm अलिगड के अंदर निवेश कर रही है, 9 firm लखनों के अंदर, 4 firm कानपूर के अंदर इसके लवा National Small Industries Corporate यह जो firm है, इसके लवा National Small Industries Corporate Limited और Central Railside Warehousing Corporation यह 4.05 hectare के लैंड पर सलमें लगबग हर नोड में एक warehousing space develop कर रही है तो कुलमिला के दोस्तों यह सारी firm थी, तो अगर दोस्तों हम उन firm की बात करें तो आप उन firm को देख सकते हैं, यह सारे firm हैं, जिन्होंने 2020 के अंदर M.U. sign किया था, UP के अंदर अपनी unit setup करने के लिए अगर हम UPIDA के latest data को देखें, तो अब तक करीब 161 M.U. sign हो गए हैं, और करीब 25,000 रुपीस का निवेश कर रहे हैं, इसके अलावा इसमें 136 industrial firm हैं, 136 industrial firm में 48 firms को land allocate कर दे गए हैं, वहीं दोस्तों 25 institutional firm हैं, जो यहाँ पर कई परकार का support दे रहे हैं, चाहे वो skill का support हो, या फिर यहाँ पर financial support हो, इस परकार के 25 institution हैं, तो यह दोस्तों latest update है, UP defense corridor की, इसके लाव दोस्तों अगर हम initiative की बात करें, जो जो government दरा चलाए गया है, तो सबसे पहले 2020 के अंदर defense expo किया गया था, defense expo में यहाँ पर पहली बार M.O. sign किया गया था, 23 firm ने defense expo में M.O. sign किया थ और यहाँ पर 50,000 करोड के निवेश को प्रस्तावित किया था, इसके लाव दोस्तों छोटे-छोटे event हुए है, बड़ा defense expo नहीं हुआ है, लेकिन छोटे-छोटे event उत्तर प्रदेश में होते रहे हैं, और उसकी वजए से उत्तर प्रदेश में जो यह defense related firm है, इन्होंने है, खास कर दोस्तो, UP Global Investor Summit सी, इसमें भी बहुत सारे defense firm यहाँ पर आये थे, जहां बहुत सारे MOUs साइन होए थे, एक एक दो दो हेक्टेर के land person में हो रहे हैं, और यह बड़े industrial investment है, इसमें हर firm बड़ी amount में invest कर रही है, क्योंकि defense के छेतर में जो भी manufacturing यह कुछ भी काम होत है, उसके लिए huge fund की जुरत होती है, तो यह सारे निवेस, यह सारे units बड़ा निवेस उत्तरप्रदेस के अंदर कर रही है, दोस्तो आने वाली वीडियो में हम कानपुर, अलिगड, लखनव, जहासी, चित्रकूट, आगरा, इन सभी notes की बात करेंगे, इनके layout के बारे में विस्तास से चर्चा करेंगे, क्या-क्या निवेस यहाँ पर हुआ है, कितना काम हुआ है, इन सब पर विस्तास से चर्चा की जाएगी, जो भी information मुझे में लेगी, आज की इस वीडियो में इतना ही, आपको ये वीडियो कैसी लगी, आप comment करके बता सकते हैं, अगर आपको कोई वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्स्राइब करें, धन्न वाद आपका ये वीडियो देखने के लिए बलता है, नेक्स्ट वीडियो में